Welcome friends in my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही ट्रेडिशनल रेसिपी जिसका नाम है katt. तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। katt जो होता है वो गुड़ से बनाया जाता है, घी इसमें ऐड किया जाता है और बहुत सारी ऐसी आटे यूज़ किए जाते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होते हैं। तो अब हम इनसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मैंने बेसन लिया है, आटा लिया है और सूजी लिया है। इन तीनों चीज़ों से आज हम बनाते हैं। तो मैं तीनों को एक बर्तन में निकाल लूँगी। अब हम लोग इसके अंदर घी का अच्छा सा मोयन देंगे। ये देखिए मैंने 4-5 चम्मच घी लिया है। अब मैं इनको अच्छे से मिला लूँगी। अब इसका जो हम आटा बनाएंगे लगाएंगे वो हम पानी से नहीं लगाते हैं। इसको आटा लगाने के लिए हमें दूध का यूज़ करना होगा। तो चलिए ये सारी चीज़ें मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। देखिए अब मैंने थोड़ा सा दूध ले लिया है। ये कटोरी में थोड़ा सा कम है, पूरी कटोरी नहीं भरी है, तो पहले मैं ये इतना ही डालूंगी और देखिए मैं इससे अपना आटा लगाऊंगी। सूजी मैंने इसलिए ऐड की है क्योंकि जो हमारे आटे होते हैं वो थोड़े बारीक पिसे होते हैं, तो सूजी मोटी होती है तो बनने में अच्छा लगता है katt. अगर आपके पास मोटा बेसन हो तो आप वो लीजिए, और अगर आपके पास बाजरे का आटा या मक्की का आटा है तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो देखिए मैंने थोड़ा सा दूध और लिया, मतलब इतना आटा लगाने के लिए मुझे पूरा एक कटोरी दूध जो मेरे सामने आपको दिख रही है ये वाली कटोरी मैंने पूरी इसमें ऐड कर दी है। सूजी जो है थोड़ा सा पानी या दूध जो भी है वो उसको सोखती है, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सा लूज लूज ही लगाया है। और ये देखिए हमारा आटा अच्छे से लग चुका है। इसे थोड़ी देर हम रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे। अब हम एक कढ़ाई के अंदर थोड़े से तिल ऐड करेंगे, इनको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए इस प्रकार से हम इसे रोस्ट कर लेते हैं और जैसे ही ये रोस्ट हो जाएंगे तब हम इन्हें निकाल के हल्का ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे तिल हल्के हल्के रोस्ट होने लगे हैं और आप इसे इसी प्रकार चलाते रहिए क्योंकि ये बहुत हल्के पतले होते हैं तो फट से जल जाएंगे। आप उन्हें अलग निकाल लीजिए। अब हम अपने आटे की तरफ चलते हैं। देखिए आटा हमारा लग के सेट हो चुका है। अब हम इसकी पेड़ियाँ तोड़ेंगे और उससे हम इसकी रोटी बेलेंगे। रोटी मोटी होगी तो कोई दिक्कत नहीं है, हमारे को सिकने में अच्छी सिकाई करनी है। तो इस प्रकार से मैंने इसे बेल लिया है और ये हम लोग इसकी रोटी बेल लेंगे। और ये अगर फट रही किनारों से तो भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये आटा हल्का सा टाइट होता है इसलिए फटती है। ये देखिए मेरे पास एक मिट्टी का तवा है, मैंने उस पर अपनी रोटी को रख लिया है और इस प्रकार से मैंने इसे चम्मच में छेद कर दिया है। छेद इसलिए ज़रूरी है, हमारी रोटी बहुत मोटी होती है तो अंदर हर तरीके से ये सिक जाए, इसलिए मैंने इसमें छेद कर दिया। अब मैं इसको पलट दूंगी रोटी को। देखिए हमारी रोटी अच्छे से सिक चुकी है। अगर आपके पास मिट्टी का तवा ना हो तो आप कोई दिक्कत नहीं है, आप लोहे के तवे पे भी या नॉन स्टिक पे भी इसे सेक सकते हैं, कोई इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती। बस मेरे पास मिट्टी का तवा था इसलिए मैंने उसे सेक लिया। अब देखिए दूसरी तरफ से भी हमारी रोटी एकदम सिक चुकी है। अगर आपके पास बाटी कुकर है तो आप उसके अंदर भी इसे सेक सकते हैं।
गोले बनाकर जिस तरीके से हम बाटी सेकते हैं उसी प्रकार से हम इसे सेक सकते हैं। तो चलिए अब हम अपनी दूसरी रोटी भी इस पे डाल लेंगे और इसे भी सेक लेंगे। इसमें भी हल्के हल्के हमें छेद करने हैं या इस पे निशान लगाने हैं जिससे ये अंदर तक हमारी रोटी पक जाए। देखिए इस प्रकार से मैंने चम्मच की पीछे की सहायता से निशान लगा लिए हैं और ये भी हमारी अच्छे से सिक जाएगी। जो रोटी हमारी पहले सिकी है वो ठंडी हो चुकी है। अब हम लोग इसे मिक्सी में डाल के अच्छे से पीस लेंगे। देखिए मैंने इसके छोटे छोटे टुकड़े करके मिक्सी जार में इसको डाल दिया है और अब हम लोग इसको ग्राइंड कर लेंगे, पीस लेंगे। तो चलिए अब हम लोग इसे पीस लेते हैं। katt जो है राजस्थान की ट्रेडिशनल रेसिपी है। जो daal bati churma होता है उसी के साथ इसको बनाया जाता है। अगर हम चूरमा बनाते हैं तो katt नहीं, अगर katt बनता है तो चूरमा नहीं। स्पेशली ये सर्दियों में बनाया जाता है क्योंकि इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट हैं वो सर्दियों में खाने के लिए ही होते हैं। जैसे तिल हुआ, गुड़ हुआ, ये सर्दियों में हम यूज़ करते हैं, इसलिए ये बेसिकली विंटर सीजन में ज़्यादा बनाई जाती है। तो चलिए अब हम लोग इस मिश्रण को छान लेते हैं। और ये देखिए मेरे पास कुछ तिल जो मैंने अभी सेके थे और ये इसमें नारियल के टुकड़े हैं जो मैं मिक्सी में डालकर इनको भी पीस लूँगी, इनका भी एक बारीक पेस्ट बना लूँगी। तो चलिए इसको हम पीस लेते हैं मिक्सी के अंदर। अब मैंने एक कढ़ाई वापस रख दी है जिसमें मैंने अपने तिल सेके थे। तो इसके अंदर हमको गुड़ की चाशनी बनानी है। आप इसके अंदर इस स्टेज पे घी भी ऐड कर सकते हैं, फिर हम इसमें गुड़ तोड़कर डालेंगे तो भी ये बन जाएगा। लेकिन मैं इसके अंदर गुड़ के साथ पानी ऐड करूंगी, इसलिए मैंने आज इसमें गुड़ और पानी डाला है। आप इसमें घी भी डाल सकते हैं, इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए मेरे पास जो गुड़ था वो मैंने इसमें डाल दिया है। इस प्रकार से ये थोड़ी देर में ही मेल्ट हो जाएगा फटाफट से, देखिएगा फ्रेंड्स। और ये रेसिपी इतनी इजी है और इतनी फटाफट बन जाती है कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आपको एकदम बर्फ़ी का जैसा टेस्ट आने वाला है इसको खा के। तो चलिए अब हम लोग इसका पिघलने का वेट करते हैं। थोड़ी देर में हमारा गुड़ पिघल जाएगा, फिर हम उसमें चीनी ऐड करेंगे। अगर आपके पास गुड़ सफिशिएंट है तो आप चीनी को स्किप भी कर सकते हैं और उसके बिना भी आप katt बना सकते हैं। वैसे तो ये गुड़ से ही बनाई जाती है, लेकिन मेरे पास थोड़ा सा गुड़ कम था तो मैंने इसमें चीनी भी ऐड कर दी है। ये देखिए हमारा गुड़ पिघलने लगा है।
ये मैंने शुगर ऐड कर दी है इसमें हल्की सी, और ये भी पिघल जाएगी उस तरह। और दूसरी साइड में मैंने मेरी सारी रोटियां सेक के उनको पीस के अच्छे से छान लिया है। और ये इधर की तरफ मैं ये सब चीज़ें पिघला रही हूँ आराम से। जब ये पिघल जाएगी तब हम लोग वो सारा पिसा हुआ मिश्रण इसमें डालेंगे। ये देखिए, मेरी रेसिपी को आप पूरा एंड तक देखिए। मैं आपको इस हर रेसिपी के लिए एक ऐसी टिप बताती हूँ जो आपके लिए बहुत यूज़फुल है। देखिए हमारी चाशनी बिल्कुल बन के तैयार है और ये देखिए इसका एक तार बनने लगा है। मुझे एक तार बनने तक ही अपनी चाशनी को पकाना है। ये देखिए एक तार अच्छे से बन रहा है। तो मैं अपना सारा मिश्रण, सारा मिक्सचर जो मैंने पीस के रखा हुआ था वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। इस स्टेज पे आप इलायची पाउडर, ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद हो, जो आपके बच्चे खाते हो, सौंठ जो भी आपके सर्दियों के अंदर अगर आपके फैमिली मेम्बर्स को खाने के लिए आप देना चाहते हो और वो नहीं खाते हैं तो इस मिश्रण के अंदर हल्का सा सौंठ पाउडर भी आप ऐड कर सकते हैं। ये देखिए हमारा सारा मिश्रण इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है और बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे तो कि हम लोग आटे की कोई बर्फ़ी बनाने जा रहे हैं, लेकिन नहीं फ्रेंड्स, ये राजस्थान की ट्रेडिशनल और बहुत ही फेमस डिश है जिसको हम लोग katt बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने इसमें मिक्स कर ली हैं। अब हम लोग इसको कढ़ाई से निकाल के एक प्लेट में या एक थाली में अच्छे से फैला लेंगे, अच्छे से जमा लेंगे। तो ये बर्तन मैंने साइड में करके और इसके ऊपर ये सारे katt वाला मिश्रण है वो मैंने फैला दिया है, डाल दिया है। ये देखिए इस प्रकार से मैं इसे निकाल लूँगी और आप भी सावधानी से निकालिए, कढ़ाई थोड़ी गर्म होती है। ये देखिए मैं इसे अच्छे से निकाल लूँगी और मुझे अब इसे अच्छे से फ्लैट करना है। अब मैं इसे अच्छे से दबा दबा के सेट कर लूँगी। ये गर्म है, फटाफट सेट हो जाएगा, पर इतना गर्म नहीं है जिस तरह कि आपको इसको हाथ लगाने में दिक्कत हो। ये देखिए मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया और अच्छे से इसमें फैला लिया है। katt जो है वो स्पेशली राजस्थान में भी हाड़ौती साइड के अंदर बनाया जाता है, क्योंकि हाड़ौती जो होता है वो एमपी और gujrat के टच में है, तो वो हल्का फ्लेवर उधर का भी गुजराती फ्लेवर भी आ जाता है हमारे खाने में। तो वो ये गुजराती डिश भी आप बोल सकते हैं, लेकिन ये स्पेशली राजस्थानी डिश है क्योंकि ये daal bati churma के साथ बनाई जाती है और gujrat में भी ये बहुत जगह पे बनती है, मैंने देखा है, मैंने खाया भी है gujrat में इसे। और ये देखिए मैं इसे हाथ से इस प्रकार दबा दबा के दबा के इसको अच्छे से फैला लूँगी और थोड़ी देर में ये हमारा सारा मिक्सचर जो है सेट हो जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे गुड़ ठंडा होगा वो अपनी जगह ले लेगा, मतलब वो सेट हो जाएगा। तो अब ये हमारा पूरा katt अच्छे से सेट हो चुका है और अब हम लोग इस पे लास्ट जो है हमारा तिल और नारियल का जो बुरादा था वो इस पे ऐड करेंगे। तो ये तिल और नारियल का बुरादा जो मैंने पीसा हुआ रखा था, इसमें मैंने थोड़ी सी शुगर ऐड की है। अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई बात नहीं, आप पिसी हुई चीनी भी इस पे लगा सकते हैं। इसके ऊपर लगाने पे एक अच्छा सा फ्लेवर आता है और ये एक मतलब अच्छा लगता है खाने में भी। तो ये देखिए मैं उस सारे मिश्रण को हाथों से ही फैलाऊंगी। ये हाथों से ही, आपको हाथों का ही यूज़ करना पड़ेगा इसके लिए, कुछ और ऑप्शन नहीं है मेरे पास में। ये देखिए इस प्रकार दबाते हुए मैं सारे मिक्सचर को इस पर स्प्रेड कर लूँगी और इस पर चिपका लूँगी। ये रेसिपी आप अपने बच्चों के लिए बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं, खूब दिन तक ये अच्छे से चलता है और विंटर सीज़न में तो आप इसे महीने भर तक बना के खा सकते हैं। ये देखिए मैंने इस प्रकार से katt को काट लिया है। देखिए बिल्कुल सीधा सीधा और एकदम कट रहा है ना मेरा katt. तो ये वाकई में बहुत जल्दी और बहुत इजी तरीके से बन जाता है, क्योंकि जहाँ तक हर गृहिणी है वो सब तरह की चीज़ें बनाना जानती है, तो उनके लिए ये कोई भी मुश्किल काम नहीं है। तो फटाफट आप इसे बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में जाके बताइए कि आपको ये कैसा लगा। और देखिए हमारा katt बिल्कुल रेडी है। और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मेरी वीडियोस को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.